हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए आधुनिक राजस्थान का इतिहास की क्लासेस शुरू की गई थी, जिसमें अपनी दोस्तों पांच क्लास है वो कंप्लीट हो चुकी है। आज दोस्तों इसमें छठे नंबर की क्लास है। अपना टॉपिक चल रहा था दोस्तों राजस्थान में प्रजामंडल आंदोलन, जिसमें अपन ने तीन प्रजामंडल अपन ने पढ़ लिए थे। दोस्तों आज अपन उससे आगे पढ़ेंगे और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। चौथा नंबर का दोस्तों इसमें प्रजामंडल है वो है हाड़ौती प्रजामंडल। कौन सा है? हाड़ौती प्रजामंडल। तो हाड़ौती प्रजामंडल के संस्थापक हैं वो कौन है? तो पंडित नैनूराम शर्मा। पंडित नैनूराम शर्मा ये हाड़ौती प्रजामंडल के संस्थापक है। ठीक है, फिर आता है इसमें बीकानेर प्रजामंडल। तो बीकानेर प्रजामंडल एक ऐसा प्रजामंडल है जिसकी स्थापना है वो राजस्थान से बाहर हुई थी। और कहाँ पर हुई थी? तो वो हुई थी दोस्तों कलकत्ता में। ठीक है, तो देखो बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना है वो वैद्य मग्गाराम, वैद्य मग्गाराम ने दोस्तों बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना की थी। कहाँ पर? कलकत्ता में की थी। ठीक है, देखो इस प्रजामंडल में एक सभा होती है सर्वहितकारिणी सभा। ठीक है, उन्नीस सौ तेरह में चूरू में आयोजित हो, होती है और इसके अध्यक्ष है वो कन्हैया लाल ढूंढ को बनाया जाता है। कन्हैया लाल ढूंढ ने दोस्तों कबीर पाठशाला जो दल, दलित बच्चों के लिए और कन्या पाठशाला ये खुलवाई थी दोस्तों। कि किसने? कन्हैया लाल ढूंढ ने। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखो, 26 जनवरी 1930 को चूरू के धर्म स्तूप पर स्वामी गोपाल दास तथा चंदनमल बहड़ ने भारतीय झंडा फहराया था। ठीक है, 26 जनवरी 1930 को चूरू के धर्म स्तूप पर स्वामी गोपाल दास तथा चंदनमल बहड़ ने भारतीय झंडा फहराया था। बीकानेर महाराजा गंगा सिंह जब दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए तो उसके खिलाफ लंदन में बीकानेर दिग्दर्शन नामक पर्चे बांटे गए, जिनके आरोप में चार लोगों को सजा सुनाई गई थी। ठीक है, तो दोस्तों जब बीकानेर के महाराजा गंगा सिंह दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे तो इनके खिलाफ लंदन में बीकानेर दिग्दर्शन नामक पर्चे बांटे गए थे और उसके आरोप में चार लोगों को सजा सुनाई गई थी। एक है गोपाल स्वामी गोपाल दास, एक है चंदनमल बहड़, तीसरा है सत्यनारायण सराफ, चौथा है खूबराम सराफ, ठीक है। इन चार लोगों को सजा सुनाई गई थी, ठीक है। देखो इसे बीकानेर षड्यंत्र अभियोग 1932 भी कहा जाता है, ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। देखो बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना वैद्य मगेराम ने कलकत्ता में की थी, ठीक है। बीकानेर राज्य लोक परिषद, बीकानेर राज्य लोक परिषद उन्नीस सौ बयालीस रघुवर दयाल गोयल, रघुवर दयाल गोयल, ठीक है, इसके संस्थापक हैं, ये भी आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। आगे देखो, आगे देखो रायसिंह नगर श्री गंगानगर, ठीक है, ये रायसिंह नगर है, ये श्री गंगानगर में है, ठीक है। अब देखो रायसिंह नगर श्री गंगानगर में 1 जुलाई उन्नीस सौ तिरालीस को प्रजामंडल के कार्यकर्ताओं के जुलूस पर पुलिस फायरिंग हो गई तथा बीरबल नामक युवक है वो शहीद हो गया, ठीक है। देखो प्रश्न यही पूछा गया था कि बीरबल दिवस है वो कहाँ मनाया जाता है, ठीक है, ऑप्शन में दिया गया था दोस्तों जयपुर, जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर, ठीक है, ऐसे ऑप्शन दिए गए थे। तो देखो बीरबल नामक युवक है वो शहीद हो गया था रायसिंह नगर श्री गंगानगर में, ठीक है। तो 17 जुलाई उन्नीस सौ उनचास को बीरबल दिवस यानी कि बीकानेर प्रजामंडल में मनाया गया था, ठीक है। 17 जुलाई उन्नीस सौ उनचास को बीरबल दिवस बीकानेर प्रजामंडल में मनाया गया था। ये आपको इसमें याद रखना है क्योंकि ये प्रश्न पूछा जा चुका है, बीरबल दिवस, ठीक है, याद रखना। आगे देखो इंदिरा गांधी नहर की जैसलमेर शाखा का नाम बीरबल शाखा है। इंदिरा गांधी नहर की जैसलमेर शाखा का नाम है वो बीरबल शाखा है, ठीक है। देखो बीकानेर रियासत में किस हुए किसान आंदोलन, बीकानेर रियासत में किसान आंदोलन कौन कौन से हुए थे? देखो उदासर किसान आंदोलन और महाजन किसान आंदोलन, ये दोनों किसान आंदोलन है वो बीकानेर में हुए थे। कांगड़ किसान आंदोलन और दूधवा खारा किसान आंदोलन, ये दोनों है, ये दोनों दोस्तों चूरू में हुए थे, ठीक है, ये आपको याद रखना है। देखो बीकानेर के किसान नेता कौन कौन थे? तो हनुमान सिंह आर्य और मेघ सिंह आर्य, ठीक है, हनुमान सिंह आर्य और मेघ सिंह आर्य, ये दोस्तों बीकानेर के किसान नेता थे। आगे देखो देखो नोट है, लक्ष्मी देवी आचार्य बीकानेर प्रजामंडल से जुड़ी हुई थी। लक्ष्मी देवी आचार्य बीकानेर प्रजामंडल से जुड़ी हुई थी। अब दोस्तों अगला प्रजामंडल आता है, वो है धौलपुर प्रजामंडल। कौन सा है? धौलपुर प्रजामंडल है। अब देखो इसमें कि धौलपुर प्रजामंडल की स्थापना आर्य समाज के स्वामी श्रद्धानंद सॉरी दयानंद सरस्वती की प्रेरणा से हुई थी। ठीक है, धौलपुर प्रजामंडल की स्थापना है वो आर्य समाज के स्वामी दयानंद सरस्वती की प्रेरणा से हुई थी। ठीक है, देखो धौलपुर प्रजामंडल के संस्थापक हैं वो कृष्णदत्त पालीवाल थे। कौन थे? कृष्णदत्त पालीवाल। ठीक है, और धौलपुर प्रजामंडल में दोस्तों एक तसीमो कांड हुआ था। ठीक है, कौन सा कांड? तसीमो कांड हुआ था। ठीक है, और ये कब हुआ था? तो ये अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस में ये तसीमो कांड हुआ था। और अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस में कार्यकर्ताओं की एक सभा पर पुलिस फायरिंग में पंचम सिंह तथा छतर सिंह मारे गए थे। तो परीक्षा में प्रश्न पूछा जा सकता है कि पंचम सिंह और छतर सिंह कौन से कांड में माने, मारे गए थे? तो दोस्तों ये मारे गए थे तसीमो कांड में। ऐसे भी पूछा जा सकता है कि पंचम सिंह और छतर सिंह का संबंध कौन से प्रजामंडल से है? तो दोस्तों धौलपुर प्रजामंडल से है। ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। आगे देखो सातवां नंबर का प्रजामंडल आता है, वो है दोस्तों इसमें मेवाड़ प्रजामंडल। कौन सा है? मेवाड़ प्रजामंडल। ठीक है, कब हुई थी इसकी स्थापना? तो 24 अप्रैल 1938 को मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना हुई थी। इसकी मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना है वो माणिक्य लाल वर्मा के घर पर की गई थी मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना। ठीक है, देखो इसके अध्यक्ष, इसके अध्यक्ष थे बलवंत सिंह मेहता। ठीक है, उपाध्यक्ष भूरेलाल बया और महामंत्री माणिक्यलाल वर्मा। ठीक है, तो ये मेवाड़ प्रजामंडल है, इसकी स्थापना है वो कहाँ पर हुई थी? तो माणिक्य लाल वर्मा के घर पर हुई थी। ठीक है, और अध्यक्ष, अध्यक्ष दोस्तों बलवंत सिंह मेहता थे, उपाध्यक्ष है वो भूरेलाल भैया थे, महामंत्री माणिक्यलाल वर्मा थे। ठीक है, ये तीनों चारों हैं, ये आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, आगे देखो, मेवाड़ रियासत ने प्रजामंडल पर रोक लगाई, तब वर्मा जी ने अजमेर से प्रजामंडल चलाया। यहीं पर वर्मा जी ने मेवाड़ का वर्तमान शासन नामक पुस्तक लिखी। ठीक है, मेवाड़ रियासत ने प्रजामंडल पर रोक लगाई, तब वर्मा जी ने अजमेर से प्रजामंडल चलाया था। ठीक है, और यहीं पर वर्मा जी ने, यानी कि माणिक्यलाल वर्मा ने मेवाड़ का वर्तमान शासन नामक पुस्तक भी लिखी थी, ठीक है। अब देखो आगे, 1931 में प्रजामंडल का पहला अधिवेशन उदयपुर में हुआ। 1931 में प्रजामंडल का पहला अधिवेशन है ये 1931 में हुआ, ठीक है। इसके अध्यक्ष थे माणिक्यलाल वर्मा। कौन थे? माणिक्यलाल वर्मा। अब देखो, जे बी कृपलानी तथा विजय लक्ष्मी पंडित ने इसमें भाग लिया था। जे बी कृपलानी और विजय लक्ष्मी पंडित ने इसमें भाग लिया था पहले अधिवेशन में, और उद्घाटन भी जे बी कृपलानी ने किया था, ठीक है। अब ये जे बी कृपलानी कौन है, तो देखो इसमें जे बी कृपलानी आज़ादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष थे, ठीक है। और संविधान सभा में झंडा समिति के अध्यक्ष हैं कौन? जे बी कृपलानी। सुचेता कृपलानी इनकी पत्नी है, जो भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री यूपी से बनी थी, ठीक है। और विजय लक्ष्मी पंडित के बारे में आप सभी को पता भी होगा, ठीक है। और ये यूएन महासभा की सदस्य थी, ठीक है। आगे देखो, देखो यूएन, यूएन में देखो यूएन महासभा, सुरक्षा परिषद और सचिवालय, ठीक है। इसके महासचिव है एंटोनियो गुतेरेस, जो पुर्तगाल के प्रधानमंत्री हैं। ये यूएन में शरणार्थी आयोग के अध्यक्ष थे, ठीक है। ये भी आपको इसमें याद रखना है। आगे देखो, अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद का 1946 में अधिवेशन उदयपुर के सलेटिया मैदान में हुआ, ठीक है। अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद का 1946 में अधिवेशन उदयपुर के सलेटिया मैदान में हुआ था, ठीक है। देखो इस अधिवेशन में किस किस ने भाग लिया था, तो देखो जवाहरलाल नेहरू और शेख अब्दुल्ला ने इसमें, यानी कि उमर अब्दुल्ला के पिता थे शेख अब्दुल्ला, उन्होंने दोस्तों इस आंदोलन में भाग लिया था इन दोनों ने, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू और शेख अब्दुल्ला ने अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद के अधिवेशन में उदयपुर में अधिवेशन हुआ था जिसमें इन्होंने भाग लिया था। आगे देखो, भारत छोड़ो आंदोलन के समय नारायणी देवी वर्मा, भगवती देवी विश्नोई जेल गई थी, ठीक है। यानी कि भारत छोड़ो आंदोलन है वो कब प्रारंभ हुआ था, तो मैंने आपको कल बताया था 8 अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को ये भारत छोड़ो आंदोलन है, ये प्रारंभ हुआ था। और नारायणी देवी वर्मा और भगवती देवी विश्नोई भी दोस्तों भारत छोड़ो आंदोलन के समय जेल गई थी। आगे देखो, भूरेलाल बयां को सराड़ा किले, सराड़ा किला है उदयपुर में, ठीक है। भूरेलाल बयां को सराड़ा किले यानी कि सराड़ा किले में इनको नज़रबंद किया गया था। और सराड़ा के किले को दोस्तों इसको मेवाड़ का काला पानी कहा जाता है। जो सराड़ा का किला है इसको दोस्तों मेवाड़ का काला पानी कहा जाता है, ये भी आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। देखो मेवाड़ प्रजामंडल के अन्य केंद्र, ठीक है, अन्य केंद्र कौन कौन थे मेवाड़ प्रजामंडल के, कौन कौन से थे? तो देखो नाथद्वारा और भीलवाड़ा, ठीक है। भीलवाड़ा के रमेश चंद्र व्यास ने मेवाड़ प्रजामंडल के पहले पहले सत्याग्रही थे, ठीक है। मेवाड़ प्रजामंडल के अन्य केंद्र कौन थे? नाथद्वारा, भीलवाड़ा, ठीक है। और भीलवाड़ा के रमेश चंद्र व्यास मेवाड़ प्रजामंडल के पहले सत्याग्रही थे। और गांधी जी ने 1940 में व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू किया था, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। नेक्स्ट है, उसके बाद में आता है दोस्तों शाहपुरा प्रजामंडल। तो शाहपुरा प्रजामंडल है वो कहाँ पर पड़ता है? तो ये भीलवाड़ा में आता है शाहपुरा। और ये शाहपुरा प्रजामंडल की स्थापना है वो दोस्तों किस किस ने की थी? तो लादूराम व्यास और रमेश चंद्र ओझा, ठीक है, इन दोनों ने मिलके दोस्तों शाहपुरा प्रजामंडल की स्थापना की थी। आपने किताबों में पढ़ा होगा कि शाहपुरा प्रजामंडल की स्थापना है वो रमेश चंद्र ओझा ने की थी। अगर मान लो रमेश चंद्र ओझा है वो ऑप्शन में नहीं आए और वहाँ पे आ जाए लादूराम व्यास, तो आप क्या करोगे? इसलिए दोस्तों आपको ये दोनों नाम है वो याद रखने हैं, ठीक है। शाहपुरा प्रजामंडल के संस्थापक हैं लादूराम व्यास और रमेश चंद्र ओझा, ठीक है। दोस्तों इस प्रजामंडल की स्थापना है वो माणिक्यलाल वर्मा की प्रेरणा से ही हुई थी, ठीक है, इस प्रजामंडल की। देखो राजस्थान में सबसे पहले उत्तरदायी शासन की स्थापना शाहपुरा रियासत में ही हुई थी। राजस्थान में सबसे पहले उत्तरदायी शासन की स्थापना है वो कहाँ पर हुई थी? तो वो शाहपुरा में हुई थी, ठीक है। देखो राजा सुदर्शन देव ने गोकुल लाल असावा को प्रधानमंत्री बनाया था, ये भी आपको इसमें याद रखना है। तो दोस्तों कुछ प्रजामंडल और बाकी रह गए, वो कल कंप्लीट हो जाएंगे अपने प्रजामंडल का टॉपिक, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपने पिछले अगर वीडियो नहीं देखे हैं तो वो ज़रूर देखें और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।